वेल्टम तो लियाशिमा शो दोस्तों प्रधान मंत्री नहेंदर मोधीजी ने इस अफ़ते कोरोना रिलीफ के लिए 20 लाग करोड के पाकेज का इलान किया था उसकी तस्वीर की पहली चलग कल फाइनांस मेंस्टर निर्मला सीता रमन ने पेश की थी 20 लाग करोड यानि की 20 के आगे 12 जीरो हैं और इस रकम को पेश किया गया था एक तुखबंदी के साथ 20 लाग करोड in 2020 साथ ये कहा जा रहा है कि ये पैकेज है लगबग हमारे देश की GDP यानि की ग्रॉस टोमेस्टिक प्रोडक्त का 10 परसेंट मैं पहले ज़ली से ये बजा देती हूं कि GDP होता क्या है तो दोस्तों एक पर्टिकुलर पीरियद में देश भर में जो भी गुड्स बनते हैं या सर्वेसिस दी जाती है तो GDP उनकी टोटल कॉस्ट होती है इंडिया में GDP quarterly या कह लीजिए हर तीसरे महिने कालेट की जाती है जहां देने वाली बात ये है कि GDP का पार्ट बनने के लिए उस उदपादन या सेवाओं को देश के भीतर होना चाहिए अब एक बात और क्लियर कर दो कि जो ये GDP होता है सरकार का पैसा नहीं होता है सरकार की कमाई जो taxes या बाकी sources से होती है उसे कहते हैं budget अगर आपको figures में बताऊं तो साल 2019-20 में सरकार की कमाई या कह लीजिए जो budget था वो था 30 लाग करोड का तो क्या सरकार 30 लाग करोड की अपनी कमाई में से 20 लाग करोड कोरणा relief package में खर्च कर देगी ऐसा नहीं है यही तो एक game है जो सरकार खेल रही है और आपको भी इस game को जानना बहुत जरूरी है अगर आप इस package से बहुत उमीद लगाए बैठे हैं तो इस video को enter जरूर दे अगर आपको मेरे द्वारा किया गया analysis अच्छा लगे तो आप मेरे channel को subscribe करके मुझे support कर सकते हैं जोस्तो एक चीजा पहले जान लीजिए कि ये बीस लाग करोड का package सिरफ अभी के लिए या इस साल के लिए नहीं है बलकि इसको आने वाले तीन सालों में धीरे-धीरे खर्च किया जाएगा इस package की पूरी details की कितना पैसा किसको मिलेगा, खांख खर्च होगा ये जानकारी चार से पांच चड़नों में दी जाएगी अब बात करते हैं इस package से जुड़े कुछ एलानों को लेकर कल की सबसे बड़ी घोशना थी कि MSMEs यानि की medium and small scale industries को तीन लाग करोर रुपे की आर्थिक मदद की जाएगी तो इस package में खास तौर पर MSME सेक्टर पर धान दिया गया है कल के इलान की मताबिक इन traders को 31 October 2020 से शुरू होकर चार साल तक बिना guarantee के loan मिलेगा और आने वाले 12 महीनों तक यानि की एक साल तक principal amount की payment करने की जुरूरत नहीं होगी इस एक कदम से 45 लाग small companies को फायदा मिलेगा जिससे की वो अपने रुके हुए कामों को resume कर पाएंगी और workers की salary देने में सक्षम हो पाएंगे जिससे की कुछ हद तक industrial sectors में नौकरियां बच पाएंगी अब इसके साथ ही stressed MSME यानि की कर्स में डूबी हुई कमपनियों के लिए 20,000 करोर रुपे का provision किया गया है जो benefit करेंगी 2,000,000 MSME को सरकार की इन companies के लिए पैसे का provision करके फिर से पटरी पट लाने की कोशिश है ये ही नहीं सरकार MSME को e-market से भी जोडने का प्रियास कर रही है आपकी जानकारी के लिए बता दू कि अब सरकार ने MSME की definition को भी turnover और investment के basis पर change कर दिया सीमा पहले से जादा कर दी गई है ताकि जादा से जादा लोग लाब उठा सके नहीं definition के according अब 1 करोड investment और 5 करोड तक की turnover वाले उद्योग micro की category में आएगे small का turnover 50 करोड से कम होना चाहिए और medium का turnover 100 करोड से कम होना चाहिए ये सब हो गई जानकारी अब दोस्तों एक चीज बताओ कि जो loan होता है वो government देती है या bank देता है दूसरा सवाल loan जो bank देता है वो पैसा government का होता है या logo का उस bank में जमा कराया पैसा होता है हम सब जानते है कि loan हमेशा logo के deposit से ही दिया जाता है सरकार के fund से नहीं यही तो एक game है यह 3 लाग करोड जो MS ME को देने की बात हुई है यह एक काफी बड़ा chunk है इस economic package का पर अब आपको बता चल गया होगा कि यह package नहीं है यह तो simple loan है यह bank दे रहा है government नहीं दे रही है दूसरी बात अभी पहले मैंने बताया कि loan लेने वाली इन industries को एक साल तक interest या principal amount नहीं देना है इस loan पर सुन्ने में अच्छा लगता है लेकिन इस साल का amount compound होगा माफ नहीं किया जाएगा तो loan के दूसरे साल से आपको सारा पैसा देना शुरू करना होगा किसी भी तरह की principal या interest के amount में छूट declaration में नहीं है यह total एक loan scheme है अब बताती हूँ कि tax related क्या क्या changes है तो सबसे पहले income tax returns फाइल करने की महलत चार महिने से बढ़ा दी गई है जो अब 31 जुलाई से बढ़कर हो गई है 30 मुवमबर इसके साथ ही non-surgent payments पर TDS यानि कि tax deducted at source मौजूदा rate से 25% घटा दिया गया है और यह applicable है सभी तरह की payments पर इंट्रस्ट, rent, brokerage, supply etc यह लागू होगा आज से लेकर 31 March 2021 तक सरकार की दी गई इन reduction से सीधा सीधा लगबग 50,000 करोड की amount लोगों के pockets में रह जाएगी यानि कि liquidity लोगों के हातों में रहेगी सरकार के पास यह पैसा नहीं जाएगा लेकिन गौर करने की बात यह है कि इंडिया में 130 करोड लोगों में से केवल 1% लोगी tax पे करते हैं यह मेरा नहीं बलकि सरकारी आंकर है फेबरी 2020 में कुछ income tax department ने tweet करके लिए जानकारी भी थी तो tax relief वाली announcement 128 करोड भारतियों के जिंदियों में कुछ राहत नहीं लाने वाली है अब बताती हूं कुछ changes जो सरकार ने PF को लेकर किये हैं जो private employees हैं जिनका mandatory PF यानि की provident fund contribution monthly 12% था उसको अगले 3 महीने के लिए 10% कर दिया है इसका मतलब अब employer भी 12% की वज़ाए 10% contribute करेगा employee के PF में अब इसे employer का भी थोड़ा पैसा बच जाएगा और employee का भी थोड़ा पैसा बच जाएगा हाला कि इसे long term savings कम हो जाएंगी लेकिन अभी situation की यही डेवान है सरकार का कहना है कि इस कदम से 6,750 करोड रुपे EPF में कम जाएंगे और liquidity बढ़ाने में मददगार हो सकेंगे वैसे अगर दूसरे एंगल से देखे तो यह हमारा ही पैसा है जो हमें मिलेगा सरकार की तरफ से कोई contribution नहीं है अब बात करते हैं कुछ पुरानी स्क्रीम को लेकर सरकार में lockdown लगाने से पहले ही 26 मार्च को 1,70,000 करोड का प्रधान मंत्री गरीब कलियान पाकेश दिया था जिसमें कुछ ऐसी योजनाओ का पैसा भी जोड़ा गया था जो पहले से ही चलाई जा रही है तो इस 20,000,000 करोड में ये पैसा भी included है जो पहले ही खर्च हो चुका है या allocate हो चुका है तो अगर कल तक की Finance Ministry के announcements देखे तो ये कह सकते हैं कि ना तो किसानों को अभी तक कुछ मिला है और ना ही उन Migrant Labors के हित में को एलान हुआ है जो अभी सबसे जादा vulnerable काटेगरी में है क्या लगता है आपको की आत्म निर्भर भारत अभ्यान को सफल बनाने के लिए सरकार को और क्या-क्या कदम उठाने चाहिए अगर अब इस package को summarize करें तो अभी तक के 20 लाग करोड के package में से 5,20,000 करोड रुपे allocate कर दिये गए हैं और इन में से कम कर देते हैं पहले के package जो इसमें included है और जो मैंने अभी पहले बताया है कि सरकार मार्च में दे चुकी है इसके बाद अब बच गए हैं सरकार के पास 13,10,000 करोड ये बिल्कुल वही situation है कि उमीद करते हैं कि हमें salary slip पर लिखी CTC मिलेगी पर मिलता in hand कुछ और ही है दोस्तों हो सकते हैं आपको मेरा आज का वीडियो इतना positive ना लगाओ पर मेरी यही कोशिश है कि जो actual facts है वो मैं आपको बताऊं ताकि आप ही समझ पाए कि आखिर इस समय देश में हो क्या रहा है और हाँ अपनी विचार मेरे साथ नीचे कमेंट करके जरूर शेयर करें आप सहमत है तब भी और अगर आप असहमत है तब भी अगर आप मेरे चानल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें प्लीज़ों बिलते हैं मेरे अगली वीडियो में